हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? जैसे कि आपको पता है हमने कंप्यूटर सेक्शन ख़त्म कर दिया for JKSSB account assistant. तो अब मैंने एक नया इनिशिएटिव लिया है इस पर, ताकि आप इसका कुछ ये आपकी प्रॉपर अच्छी तरह रिवीजन भी होती रहे। तो इसके लिए मैंने क्या स्टार्ट किया इनिशिएटिव कि आपको एमसीक्यूज प्रोवाइड की जाए in the form of mock test. Mock test के फॉर्म में आपको एमसीक्यू प्रोवाइड किए जाएं और आप पता करें कि आपको इसमें से कितने क्वेश्चन आते थे और उसे आप कमेंट सेक्शन में लिखें। हर एक MOCK TEST में आपको 30 क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाएंगे, जस्ट लाइक एग्जाम। एग्जाम में आपको जैसे 30 क्वेश्चन आने वाले हैं, वैसे ही मैं कोशिश करूंगा आपके साथ ज़्यादा से ज़्यादा MOCK TEST शेयर किए जाएं ताकि आपकी प्रिपरेशन हाई लेवल की हो सके। और मैं आपसे यही कहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है please like share and subscribe our channel. इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। अगर हमें अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है, इससे क्या होता है, हर इंसान को मोटिवेशन मिलती है और वो अच्छे मटेरियल और अच्छे प्रेजेंटेशन और ज़्यादा मेहनत करके आपके लिए नया कुछ लाएगा। तो आ, स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, ये हमारे डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडलर्स है। फेसबुक पे IG commerce CLASSES का नाम का एक पेज है, जहां पे आपकी कोई भी क्वेरी है आप हम उधर हैंडल करते हैं। आप उधर हमें बेझिझक मैसेज करें, आपको उसकी क्वेरी का आंसर ज़रूर मिलेगा। सेकेंडली, IG commerce CLASSES का एक TELEGRAM चैनल भी है जहां पे आप हमें ज्वाइन कर सकते हो फॉर वीकली टेस्ट, और पीडीएफ भी इधर प्रोवाइड की जाती है। So let's start our first mock test. आपने इसका आंसर ज़रूर देना है नीचे कमेंट सेक्शन में कि आपको कितने आते थे। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, O I S, O S I stands for. O S I क्या स्टैंड करता है? मैंने बताया था अपने लेक्चर में ओ एस आई क्या होता है। ये एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर से रिलेटेड वर्ड है। It is a leading authority of O S S. इसकी फुल फॉर्म क्या है? Open source initiative. आपने ये चीज याद रखना है। It is a initiative, it is a leading authority of O S S for providing, uh, open source software. Second है आपका computer virus is simply a. Computer virus क्या है मैं बताऊं। आपने अगर जब भी कोई भी पेपर देने जाते हो, आपका पहला काम क्या होना चाहिए, जो आपके ऑप्शंस हैं उन्हें एलिमिनेट करना सीखो, उन्हें एलिमिनेट करना सीखो। जैसे कि इधर कंप्यूटर वायरस है, पहला ऑप्शन दिया है डिजीज। आप खुद ही सोचो डिजीज तो है नहीं वो, तो इसको मैं एलिमिनेट ही कर देता हूं। सी पार्ट दिया है टाइप ऑफ बैक्टीरिया, वो बैक्टीरिया है कोई नहीं।
डी वन दिया है हार्डवेयर कंपोनेंट, वो कोई हार्डवेयर तो है नहीं, हम वायरस को टच कर सकते हैं नहीं, तो ये भी एलिमिनेट हो गया। तो बचा एक option, that is B one. इसका आंसर क्या आएगा? B one. Third question, who is the founder of PDF? इसको आपको क्रैम करना पड़ेगा, ये आपको याद रखना पड़ेगा, मैंने अपने लेक्चर में बताया था। पीडीएफ का फाउंडर कौन है? That is John वाकनॉक, ठीक है। Fourth one, what is the term use for set of rules and regulations while working on internet? जब आप इंटरनेट पे काम कर रहे हो उसमें जो रूल्स एंड रेगुलेशन प्रोवाइड किए जाते हैं उस टर्म के लिए क्या वर्ड टर्म यूज किया जाता है उस वर्ड के लिए? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है third one, protocol. Fifth question, a software that can be freely accessed and modified. वो सॉफ्टवेयर जो फ्रीली एसेस हो जाता है और मॉडिफाई कर सकते हो उसको आप क्या बोलते हो? अभी रिसेंटली मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में बताया, उसे हम बोलते हैं ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर, ता, ताकि आप इधर से उसका सोर्स आप पता कर सकें और उससे नए नए एप्लीकेशंस या नए नए ऐप्स वगैरह उस पर बना सको ओएसएस के जरिए। ये आपको फ्रीली प्रोवाइडेड होता है। नेक्स्ट है firewalls, firewalls are used to protect against. Firewalls protect किए जाते हैं किसके अगेंस्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड की जाती है फायरवॉल के जरिए? तो मैं बता दूं, फायरवॉल के जरिए हम अनऑथोराइज्ड एक्सेस, आपसे वो पूछता है कि आप इसे डाउनलोड करना चाहते हो, ये अनऑथोराइज्ड एक्सेस से प्रोटेक्शन आपको प्रोवाइड करता है। जैसे कि आपके फ़ोन में होता है, एक ऑप्शन दिया होता है फ़ोन में, जब आप नया नया फ़ोन लेते हो उधर बोलता है इंस्टॉलेशन के लिए कि आप अपनी अनऑथोराइज्ड एक्सेस से इंस्टॉल करना प्रेफर करोगे, तो उधर आपको पहले ऑन करना पड़ता है तभी वो इंस्टॉलेशन पे जाता है, नहीं तो इंस्टॉल नहीं होता। नेक्स्ट है एक्सेल से रिलेटेड है ये, which of the following formula will Excel not be able to calculate. इसमें से कौन सा फॉर्मूला एक्सेल कैलकुलेट नहीं कर पाएगा? हमने फॉर्मूले किए थे, है ना, याद है? तो इसमें से आप देख सकते हो ए वन नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि ये जो सेल्स लिखा है ये आपका इधर सेल रेंज नहीं दिया इन्होंने, बाकी सब में सेल रेंज है, हमें रेंज पता होना चाहिए। हम इधर वर्ड्स नहीं यूज करते ब्रैकेट में, ब्रैकेट में क्या यूज करते हैं? रेंज, ठीक है। नेक्स्ट है what is the maximum zoom percentage in PowerPoint. PowerPoint में मैक्सिमम जूम परसेंटेज कितनी है? जिनके पास तो अपना पीसी है वो चेक कर सकते हैं कितनी है, दैट इज 400%। अगर एम एस वर्ड की बात करें तो उसकी अगर पूछी जाएगी तो उसकी 500 है, ये चीज़ आपने याद रखनी है। एम एस पॉइंट की आपकी 400 है और एम एस वर्ड की 500।
Next, what is the name of the viruses that fool a user into downloading और executing them by pretending to be a useful application? उस वायरस या उस मैलिशियस एप्लीकेशन, उस मैलिशियस एक्टिविटी का नाम बताइए जो यूजर को बेवकूफ बनाता है इनटू डाउनलोडिंग और executing them pretending to be useful application. वो ऐसे प्रिटेंड करता है कि मैं एक यूजफुल एप्लीकेशन हूं, तो वो क्या है? That is Trojan horse. Next है a computer on internet are identified by. ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, आपने बढ़िया टीवी में सुना होगा, सीरियल्स में यूज होता है, क्राइम सेक्टर्स में यूज होता है ये वर्ड। तो कौन सा है a computer on internet identified? किसी कंप्यूटर को आपने आइडेंटिफाइड करना है तो आप क्या उसका पता होना चाहिए? That is IP address, उसको ट्रेस किया जाता है, आपको पता है। नेक्स्ट है a website front page और main page is called. Web page का जो वेबसाइट का फ्रंट पेज होता है या पहला पेज आप कह सकते हो, उसे हम क्या बोलते हैं? That is home page, C one. Twelfth question, which of the following is a accurate cell reference? Cell reference आपको याद होगा हमने किया था, इधर आपके जब नंबर्स होते हैं, इधर आपके अल्फाबेट होते हैं, तो जैसे इधर ए है, इधर वन है, तो इस सेल रेफरेंस को हम नाम देते हैं ए वन। तो वैसे ही इसमें से एक्यूरेट सेल रेफरेंस कौन सी है? That is A three. ठीक है, बाकी सब सेल रेफरेंस नहीं है। Thirteenth, what is the extension of PowerPoint presentation? तो इसका आंसर क्या है? पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन का क्या होता है extension? That is dot PPT. What is a bug? Bug क्या है? A bug is an error in a software program. Next question, which of the following group consist of only output device? इनमें से किसमें सिर्फ और सिर्फ आउटपुट डिवाइस है और कुछ नहीं है? ठीक है, ये आपने ढूंढना है। तो हर एक ऑप्शन में आपको एक एक इनपुट दिया होगा, तो देख लेते हैं। फर्स्ट में आप देख रहे हो आपको स्कैनर जो है इनपुट दिया है, तो इधर से ऑप्शन क्रॉस हो जाता है। सेकंड में कीबोर्ड इनपुट दिया है, तो ये भी क्रॉस हो जाता है। थर्ड में आपको माउस दिया है इनपुट, तो ये भी क्रॉस हो जाता है। तो answer will be your fourth one.
Who is the inventor of difference engine? तो जो एनालिटिकल इंजन बनाने वाले इंसान है उन्होंने डिफरेंस इंजन भी बनाया था, तो कौन है वो? That is Charles Babbage. Next है यूनिवैक इज, यूनिवैक क्या है? यूनिवैक इज ए, उसकी full form is a universal automatic computer. अगला है आईबीएम 1401 इज, ये कौन सी जनरेशन का कंप्यूटर है? IBM 1401, 1401 is the second generation computer. IBM है ही वन फोर, आपका second generation computer. Junk email is also called, junk email तो उसे हम क्या बोलते हैं? That is spam. A computer that translate one program instruction at a time into machine language. एक टाइम पे जो ए प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन को कन्वर्ट करता है मशीन लैंग्वेज में, उसे हम क्या बोलते हैं? That is interpretator, interpreter. Next है ALU and CU jointly known as, most important easy one, इसका क्या हो सकता है आंसर? हमने लेक्चर में बताया था, डायग्राम भी इसमें बनाई थी, that is CPU. CPU के दो कंपोनेंट्स हैं। नेक्स्ट है RAM is example of, RAM किसकी एग्जांपल है इसमें से, सेकेंडरी की primary? That is primary memory. Magnetic disk is an example of, magnetic disk कौन सी एग्जांपल है, सेकेंडरी की प्राइमरी? तो इसमें है ये सेकेंडरी मेमोरी की। नेक्स्ट है dash generation of computer started with using vacuum tube as the basic component. तो वैक्यूम ट्यूब कौन सी जनरेशन में स्टार्ट हुए थे? इजीएस्ट वन, तो फर्स्ट जनरेशन में स्टार्ट हुए थे। Twenty fifth, in this generation time sharing, real time network, distributed operating system was used. कौन सी जनरेशन में आपकी टाइम शेयरिंग, टाइम शेयरिंग तक ही रखे तो आसान है, टाइम शेयरिंग कौन सी जनरेशन में हुआ था? That is in fourth generation, इस जनरेशन में पॉसिबल था। नेक्स्ट है the period of dash generation was 1952 to 64। तो कहीं कहीं आपको 52 से लेकर 64 दिया होगा, तो कहीं कहीं आपको 1959 टू 65 दिया होगा। तो असली में आपको कभी भी 50s टू 60s दिया होगा तो आपने बताना है वो कौन सी जनरेशन है। 50s टू 60s आपकी जनरेशन कौन सी मानी जाती है? That is second generation.
नेक्स्ट है dash computer is small general purpose micro computer but larger than portable computer. तो डैट इज डेस्कटॉप कंप्यूटर जो पोर्टेबल कंप्यूटर से बड़ा होता है लेकिन small general purpose micro computer होता है। नेक्स्ट है कैथोड रे ट्यूब, सीआरटी जिसे बोलते हैं, इज द फॉर्म ऑफ, किसकी फुल फॉर्म है, फुल फॉर्म नहीं सॉरी, किसकी टाइप है वो, डैट इज मॉनिटर, मॉनिटर की वो टाइप है। नेक्स्ट है computer combine both measuring and countings are called. जिन कंप्यूटर्स में हमने कंप्यूटर की टाइप्स पढ़ी थी, तीन तरह तरह में उसे डिवीजन की थी हमने, तो कंप्यूटर जिसमें मेजरिंग भी की जाए और काउंटिंग भी की जाए, मतलब डिजिटल भी हो और एनालॉग भी हो, तो उसे हम क्या बोलते हैं, that is hybrid. Hybrid computer is known as computer which include both analog and digital. Last question, Param is an example of, most important and most आप कह सकते हो इस पेपर का पूरा इजीएस्ट वन है। तो परम किसकी एग्जाम्पल है? इस, ये आपका first super computer of India है, ये बता दूं मैं। अब परम किसकी एग्जाम्पल है, नाम ही मैंने अभी बोल दिया, सुपर कंप्यूटर। और आपका पूछा जा सकता है आपका लेटेस्ट परम सुपर कंप्यूटर कौन सा है, डैट इज परम शिवाय। ठीक है, तो आज के लिए यही थे थर्टी क्वेश्चंस। जितने आपको आते थे आप इसका कमेंट करें कमेंट सेक्शन में, और आपको पता चलेगा बाकियों के मुकाबले आपकी प्रैक्टिस कितनी चल रही है, कितने आगे आप चल रहे हो या कितने लोगों के पीछे चल रहे हो। आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हो अगर कल के कल एग्ज़ाम हो जाए तो उस हिसाब से। अगर आप चाहते हो कि आगे भी आपको इस तरह के एमसीक्यू प्रोवाइड किए जाएं, please like share and subscribe our channel, ताकि हम आपको और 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 इसके ऊपर एमसीक्यू और MOCK TEST आपको प्रोवाइड कर सकें। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, have a good day and enjoy your day.